जी बिस्मिल्लाह। आलम पाशा साहब ये बताएं, फ़िलिस्तीन पर, फ़िलिस्तीन और इसराइल की जो जंग हो रही है, इसमें हिंदुस्तान का जो स्टैंड है हमेशा से फ़िलिस्तीन के हक़ में था, लेकिन पीएम मोदी के ट्वीट के बाद ये लग रहा है कि हिंदुस्तान इसराइल के साथ है। जो एक डिप्लोमेटिक जो पॉलिसी होती है, इंटरनेशनल पॉलिसी है, वो कहीं ना कहीं बदलती हुई नज़र आई, ऐसा क्यों लग रहा है?
फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहतरम वाजपेयी जी वहाँ से, उससे पहले से तो हर गवर्नमेंट हिंदुस्तान की पॉलिसी थी कि भाई फ़लस्तीन के साथ खड़ो,
हम्म।
क्योंकि फ़लस्तीन पे रिलीजियस नहीं हो रहा है, इंसानियत का खून हो रहा है। उसमें मुसलमान भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं, हिंदू भी है, पूरे तमाम अपने तीनों का मज़हब की जगह खून बम्बार्डिंग हो रहा है। वो कौन कर रहा है? जैसा पीओके का भी डर है, हिफाजत हो रही है, और चाइना का लद्दाख में अपना हो रहा है, कश्मीर में हर जगह हो रहा है। तो हमारे हिंदुस्तान पूरी हिंदू दुनिया भी सपोर्ट कर रही है, चाइना के खिलाफ खड़ा है। यही लड़ाई है इसराइल की, यही मचाना चाह रहा है कि भाई अपनी जगह लेना चाह रहा है, गरीबों को हटा के मसाजिद, मंदिर, ईसाई के चर्चेस तोड़ के फोड़ के वो लेना चाह रहा है। इसमें रिलीजियस नहीं, उसको जगह चाहिए, उसको माल चाहिए, उसको पैसा चाहिए। तो इसलिए पॉलिसी हिंदुस्तान में अभी मोदी सरकार बदलाई है, जो तकरीबन 50 साल से चलती आई। वो ट्विटर में जो अभी दिया गया उसका मतलब क्या है? जंग भी होगी, <clears throat> जंग हो रही है, बच्चों का खून पिया जा रहा है, मासूम मुसलमान क्रिश्चियन बच्चों का भी खून पिया जा रहा है वहां पे। तो उसमें जंग का मतलब अपनी आर्मी देना चाहिए। क्या हिंदुस्तान से आप आर्मी देंगे? ऐसे चीजों में ऐसे बच्चों का खून पिएंगे तो कौन ये बच्चे, ये आदमी हिंदुस्तानियों की इंटीग्रिटी आर्मी है, हिंदू मुस्लिम ईसाई है, ये लोग जाके अपने हिंदू मुस्लिम और ईसाई को मारेंगे? ये सवाल में गलत पॉलिसी हुआ है, गलत पॉलिसी अख्तियार किया जा रहा है। रिसेंटली इसमें 2024 का जो आने वाला इलेक्शन है, वो इलेक्शन का भी कुछ मतलब होगा। तो इसलिए इन्होंने अपनी पॉलिसी में सडन चेंज लाया है। Prime minister of India Modi ji अपनी ट्वीट के तहत ये पता चल रहा है, यहाँ पे मंदिर मसाजिद मकबरे का कोई हिसाब नहीं है। जगह अपनी कमाई अपनी रहन सहन वो चीज के ऊपर इजराइल की कब्जा नाजायज़ कब्जा हो रहा है। नाजायज़ कब्ज़ों को हर दुनिया का हर मुल्क उसे अपने डिप्लोमेसी में खिलाफ किया है, उनके खिलाफ खड़ा है। अभी ये जो बना है बहुत बड़ा डेंजरस प्रेसिडेंट तकरीबन 50 साल के लिए बनेगा। हिंदुस्तानियों के लिए ये बहुत बड़ा बुरा नहीं देखा हुआ ख्वाब है, ये एक हिस्ट्री बनेगी। ये चीज़ को अभी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमीडिएट रोकना चाहिए अपने पॉलिसी को सही 50 साल अपनी ही पार्टी वाले जो वाजपेयी सरकार से जो करते हुए ये मान के जाना है मोदी गवर्नमेंट।
ओके।